हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक खास हिंदी न्यूज को English में ट्रांसलेट करेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे, आप बहुत सारे नए English वर्ड सीखेंगे। दोस्तों जब भी हम कोई न्यूज को English में लिखते हैं तो बहुत सारे खास वर्ड्स भी यूज करते हैं, तो आप लोग सभी इस वीडियो में बने रहिए। बेंगलुरु का जल संकट निवासियों को परेशान कर रहा है। तो यह एक तरह से प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है, जैसे वह जा रहा है, ही इज़ गोइंग। तो यहाँ पर लिखेंगे Bengaluru's water crisis is haunting. Haunting यानी कि बार-बार ताना मारना, एक तरह से बार-बार दिमाग में घूमते रहना, परेशान करना। यहाँ पर आप ट्रबलिंग भी लिख सकते हैं। निवासियों को residents, Bengaluru's water crisis is haunting residents, क्योंकि उन्हें पानी की भारी कमी और नियम उल्लंघन के मामलों में भारी जुर्माने का सामना करना पड़ रहा है। क्योंकि यहाँ आप एज का यूज कर सकते हैं, एज उन्हें सामना करना पड़ रहा है, सीधे यहाँ पर लिख देंगे एज they are facing पानी की भारी कमी, the acute crisis of water, और नियम उल्लंघन के मामलों में भारी जुर्माने का, and heavy fines in cases of rule violations. As they are facing the acute crisis of water and heavy fines in cases of rule violations. Bengaluru's water crisis is haunting residents as they are facing the acute crisis of water and heavy fines in cases of rule violations. इसका असर होली समारोह के दौरान दिखाई दिया, क्योंकि इस साल बेंगलुरु के अधिकांश निवासियों ने सूखी होली मनाई। यह सिंपल पास्ट टेंस में है। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। तो इसका असर होली समारोह के दौरान दिखाई दिया।
The impact of this was visible during Holi celebrations. क्योंकि एज इस साल बेंगलुरु के अधिकांश निवासियों ने सूखी होली मनाई। Most of the Bengaluru residents सूखी होली मनाई, सेलिब्रेटेड ड्राई होली। इस साल this year. The impact of this was visible during Holi celebrations as most of the Bengaluru residents celebrated dry Holi this year. प्रशासन ने होली पार्टी आयोजकों के लिए सख्त निर्देश जारी किए थे। तो इसे आप पास्ट परफेक्ट टेंस में लिख सकते हैं। यहाँ पर है जारी किए थे, यानी कि यह काम थोड़ा पहले हुआ था, डिस्टेंट पास्ट को दिखाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे दी एडमिनिस्ट्रेशन हैड इशूड, इशू का अर्थ होता है जारी करना, सख्त निर्देश, स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस होली पार्टी आयोजकों के लिए, for Holi party organisers. The administration had issued strict instructions for Holi party organisers. यहाँ पर सेंटेंस और भी आगे है, नीचे और से जुड़ा हुआ है। The administration had issued strict instructions for Holi party organisers और उन्हें सांस्कृतिक कार्यक्रमों के दौरान अत्यधिक पानी का उपयोग करने के खिलाफ चेतावनी दी थी। And warned them against using excessive water सांस्कृतिक कार्यक्रमों के दौरान ड्यूरिंग कल्चरल इवेंट्स। तो यहाँ से पढ़ेंगे, The administration had issued strict instructions for Holi party organizers and warned them against using excessive water during cultural events. व्यावसायिक उद्देश्यों के लिए रेन डांस और पूल पार्टी जैसे मनोरंजन का आयोजन करना इस समय उचित नहीं है। तो यहाँ पर लिखेंगे organising entertainment like rain dances and pool parties for commercial purposes is not advisable, is not proper, good, आप कुछ भी लिख सकते हैं, is not suitable at this time. आप यहाँ पर suitable भी लिख सकते हैं। Organizing entertainment like rain dances and pool parties for commercial purposes is not advisable at this time. Bengaluru के निवासियों के लिए यह एक कठिन विकल्प था। तो यहाँ पर लिखेंगे it was a difficult choice for residents of Bengaluru. It was a difficult choice for residents of Bengaluru. लेकिन उन्हें सोमवार को निर्जल होली खेलने के लिए रचनात्मक तरीके खोजने के लिए मजबूर होना पड़ा। जैसे मुझे मजबूर होना पड़ा, आई वॉज फोर्स्ड, मान लीजिए जाने के लिए टू गो, तो यहाँ पर लिखेंगे बट दे, दे के साथ वर यूज करेंगे, दे वर फोर्स्ड, रचनात्मक तरीके खोजने के लिए to find creative ways to play waterless Holi on Monday. But they were forced to find creative ways to play waterless Holi on Monday. Holi कार्यक्रम आयोजकों ने विभिन्न गतिविधियों को आयोजित करने के लिए रंगों का पूरा उपयोग किया। तो यहाँ पर लिखेंगे the Holi event organizers made complete use of colors to organize, आयोजित करने के लिए विभिन्न गतिविधियों को, various activities. The Holi event organizers made complete use of colors to organize various activities. और कार्यक्रमों के दौरान वर्षा नृत्य और जल आधारित गतिविधियों से परहेज करने के प्रशासन के आह्वान का अनुपालन किया। अनुपालन किया यानी कि माना, इसके लिए आप लिख सकते हैं कंप्लाई विद या फिर abide by, abide by the rules, comply with the rules, यानी नियम के साथ चलना। तो यहाँ पर लिखेंगे and complied with the administration's call, यानी कि प्रशासन के आह्वान, टू रिफ्रेन फ्रॉम यानी कि परहेज करना। तो कंप्लाई के बाद हमेशा विद लगता है, रिफ्रेन के बाद हमेशा फ्रॉम लगता है। ये सभी चीज़ें आप सीख कर रखें। रेन डांसेस एंड जल आधारित गतिविधियों, वाटर बेस्ड एक्टिविटीज़, कार्यक्रमों के दौरान during the events and complied with the administration's call to refrain from rain dances and water-based activities during the events. BWSSB ने बेंगलुरु की गंभीर आबादी की पहचान की है और बताया है कि कम बारिश के कारण शहर में भूजल स्तर कम हो गया है। पहचान की है, बताया है, कम हो गया है। यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हैज़ हैव, फिर वर्ब थ्री और फिर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर लिखेंगे BWSSB पहचान की है, has identified the critical population of Bengaluru and बताया है, इन्फॉर्म्ड दैट भूजल स्तर कम हो गया है, the ground water level has reduced या फिर आप लिख सकते हैं डिक्रीज्ड। शहर में इन द सिटी कम बारिश के कारण due to less rain. BWSSB has identified the critical population of Bengaluru and informed that the groundwater level has reduced in the city due to less rain. Board ने बढ़ते तापमान के प्रति आगाह किया और पीने के पानी को बचाने के महत्व पर जोर दिया। तो यह सिंपल पास्ट टेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। यहाँ पर एक वर्ब है आगाह किया, इसके लिए आप यूज कर सकते हैं कॉशन, और महत्व पर जोर दिया, जोर देना यानी कि एम्फेसाइज करना। यहाँ पर आप जेड भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे the board cautioned अगेंस्ट, तो कॉशन के बाद अगेंस्ट यूज करेंगे। बढ़ते तापमान के प्रति के लिए यहाँ पर अगेंस्ट यूज हुआ है। हालांकि के प्रति के लिए कभी-कभी टूवर्ड्स भी यूज करते हैं, लेकिन कॉशन के बाद अगेंस्ट ही यूज किया जाता है। कुछ खास वर्ब के साथ खास प्रीपोजिशन फॉलो होता है, जैसे ऊपर आपने सीखा comply with, refrain from, caution against the rising temperature and पीने के पानी को बचाने के महत्व पर जोर दिया, emphasized the importance of saving drinking water. The board cautioned against the rising temperature and emphasized the importance of saving drinking water. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.